Good morning students. How are you? I hope you all are doing well. Okay. Today's topic Hindi reader lesson one प्रार्थना। ओके कल हमने प्रार्थना का पोएम पढ़ा था, दया का दान भक्ति का हमें परमात्मा देना और उसके साथ साथ हमने उनके कुछ क्वेश्चंस किए थे question number one question number one और क्वेश्चन नंबर टू। ठीक है, ये हमने आपको कॉपी में करवा दिया था, समझाया भी था और आपको करने के लिए कहा था। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, अति लघुत्तरीय प्रश्न। निर्देश हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो या तीन वाक्यों में दीजिए। पहला क्वेश्चन है, हमें मिलजुल कर क्यों रहना चाहिए? हमें मिलजुल कर इसलिए रहना चाहिए क्योंकि हमारा जो कर्म है और जो धर्म है वो देश की सेवा में समर्पित होना चाहिए, इसलिए हमें मिलजुल के रहना चाहिए। आत्मा में शुद्धता देने का क्या तात्पर्य है? आत्मा में शुद्धता देने से तात्पर्य है कि हमारे हृदय में हमेशा पवित्रता होनी चाहिए। चलिए हम इसके आंसर आपको दिखाते हैं। हमें मिलजुल कर क्यों रहना चाहिए? हमें मिलजुल कर इसलिए रहना चाहिए कि जो हमारा कर्म है और जो धर्म है वो वो ही सेवा है, इसलिए हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। दूसरा है, आत्मा में शुद्धता देना का क्या तात्पर्य है? आत्मा में शुद्धता देने का तात्पर्य है कि हमारे हृदय में हमेशा पवित्रता होनी चाहिए। ठीक है, ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री जो हमने आपको आज हमने कंप्लीट करवा दिया। इसे आप कॉपी में नोट करेंगे। हमने इससे पहले क्वेश्चन वन किया, क्वेश्चन टू किया और आज हमने क्वेश्चन नंबर थ्री किया। चलिए आगे देखते हैं बुक में क्या दिया है। भाषा की बात क्या दी है? भाषा की बात। अब यहाँ क्या दिया है? ये ब्लू कलर का बॉक्स है। इस ब्लू कलर के बॉक्स में हमें कुछ निर्देश दिए हैं, उन्हें हम ध्यान से पढ़ते हैं। पहला है, दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देना। यहाँ परमात्मा में अंडरलाइन किया है, हमारे ध्यान में आओ आ, आओ प्रभु आंखों में बस जाओ। यहाँ प्रभु में अंडरलाइन है। फिर यहाँ दिया है परमात्मा और प्रभु शब्द ईश्वर के लिए प्रयोग किए गए हैं। ईश्वर को हम परमात्मा भी कहते हैं और प्रभु भी कहते हैं और भगवान भी कहते हैं। ठीक है, इसी प्रकार फूल, फूल को हम और क्या बोल सकते हैं? पुष्प कैसे कहते हैं, सुमन कह सकते हैं, कुसुम कह सकते हैं, आदि शब्द भी प्रयोग किए जाते हैं। ठीक है, ये शब्द समान अर्थ का बोध कराते हैं। तो ये क्या थे? हमारे पर्यायवाची शब्द थे, जिन एक शब्द को हम अनेक नामों से जान सकते हैं, वो कहलाते हैं हमारे पर्यायवाची शब्द। जो शब्द समान अर्थ या मिलते जुलते अर्थ का बोध कराते हैं, उन्हें समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। यहाँ पर कुछ उदाहरण दिए हैं, देखते हैं। सूर्य सूर्य का पर्यायवाची क्या है? सूरज, भास्कर, दिनकर। नदी का पर्यायवाची सरिता, सरी, पयस्विनी। हवा का पर्यायवाची वायु, पवन, समीर। पानी का पर्यायवाची जल, नीर, वारी। ठीक है, ये क्या थे हमारे पर्यायवाची शब्द के कुछ उदाहरण थे। आइए हम कुछ इसके प्रश्न देखते हैं। नीचे दिए गए शब्दों में से जो समान अर्थ का बोध नहीं कराते हैं उन पर गोला लगाना है, उन पर सर्कल बनाना है। ठीक है, जैसे सागर, सागर को हम और किस नाम से जानते हैं? जलधि और रत्नाकर। लेकिन सरिता जो है वो नदी का नाम, इसलिए इसमें हम सर्कल करेंगे। गंगा, गंगा को और किस नाम से जानते हैं? भागीरथी के नाम से जानते हैं, सुरसरी के नाम से जानते हैं। लेकिन सरी का एक अलग वर्ड है, इसलिए यहाँ पर सर्कल बनाएंगे। जन्मभूमि मातृभूमि कहते हैं, वतन भी कहते हैं, लेकिन प्रदेश हम नहीं कहते जन्मभूमि, इसलिए यहाँ पर सर्कल आएगा। नेत्र है आँख, नयन, नयन और आँख ये नेत्र का पर्यायवाची है, लेकिन नासिका जो है वो नेत्र का पर्यायवाची नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम सर्कल बनाएंगे। चलिए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है पेज नंबर फोर में। नीचे दी गई शब्द पहेली को ध्यान में देख देखें, इसमें नी, नीचे लिखे हुए शब्दों के दो दो समानार्थी या पर्यायवाची शब्द हैं, उन्हें छांट कर लिखिए। जैसे यहाँ पर दिए आकाश, कमल, पहाड़, अग्नि, घर, पानी, दिन। अब यहाँ पर ये कुछ वर्ग पहेली दिख रहा है आपको। इन वर्ग पहेली में एक एक खंड में अलग अलग अक्षर दिए हुए हैं। इन अक्षरों को जोड़कर हमें शब्द बनाने हैं। ठीक है, जैसे आकाश, आकाश को हम क्या कह सकते हैं? आकाश को हम नभ भी कह सकते हैं और गगन भी कह सकते हैं। तो ऐसे हमको ढूंढना है इन पजल्स से या इन वर्ग पहेलियों से हमें ढूंढना है और यहाँ पर हमें इन ब्लैंक्सों में लिखने हैं। ठीक है, आकाश, आकाश को हम नभ भी कहते हैं और गगन भी कहते हैं। नभ तो हमने ढूंढ लिया, गगन कहाँ है? ये दिया हुआ है गगन। तो ऐसे आपको सर्कल बनाने हैं। ठीक है, पहले पहाड़, पहाड़ को हम पर्वत भी कहते हैं और भूधर भी कहते हैं। और कमल को, कमल का पर्यायवाची जलज और नीरज है। नीरज कहाँ दिया हुआ है? ये नीरज। ठीक है, अब है अग्नि, अग्नि को क्या कहते हैं? आग। आग कहाँ है? ये है आपका आग, है ना। फिर अनल, अनल ये दिया हुआ है अनल। ठीक है, फिर घर है, घर को हम सदन कहते हैं और ये है सदन और भवन, है ना। और क्या कहते हैं हम? भवन। फिर है पानी, पानी को हम कहते हैं जल, ये हमारा जल। और नीर, ये हमारा नीर। दिन, दिन को हम क्या कहते हैं? दिवस, है ना। दिन को क्या कहते हैं हम? दिवस। और रोज, ठीक है, ये है हमारा रोज और दिवस। यहाँ से ढूंढ के आपको लिखना है, ठीक है, ये है आपका दिवस, ठीक है। इस ये आपके पजल्स थे या ये वर्क पहेली थी, इन इनके आधार पर हमें इन ब्लैंक्सों में भरना है ढूंढ के, ठीक है। ये था हमारा आज का क्वेश्चन आंसर और ये कुछ वर्क पहेलियाँ थी, इन्हें हमने आज सॉल्व किया। आज हमारा लेसन वन यहाँ समाप्त होता है। तो आपको ये लेसन वन आपकी कॉपी में पूरे नोट हो जाने चाहिए। और आज का होमवर्क है पाठ दो व्यवहार कुशलता, ये आप रीड करके आएंगे। ये आपका आज का होमवर्क है, H W fifteen seven twenty. Okay, thank you.